Hello friends, welcome back to my channel. आज की हमारी रेसिपी है meal bowl, no need of roti और राइस। चैनल सब्सक्राइब तो करा ही है आपने, बेल आइकन भी प्रेस करें। Thank you. ये डिश है दाल ढोकली। इसे गुजराती और राजस्थान में ये बहुत फेमस है और दोनों ही लोग थोड़े थोड़े वेरिएशंस के साथ इसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक कटोरी दाल को लगभग एक घंटा भिगा के रखा है, वॉश करके अच्छे से भिगाया है। अब हम इसे एक प्रेशर कुकर में डाल देंगे और दाल के साथ ही हम इसमें एक कटोरी पानी और ऐड कर देंगे। जितने में भीगी हुई थी वो तो है ही, साथ ही मैं इसमें वन फोर्थ स्पून ऑफ हल्दी डाल रही हूँ। आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं, डिपेंड्स आपकी हल्दी की क्वालिटी कैसी है। और वन फोर्थ स्पून मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, क्योंकि नमक हम इसमें आगे भी ऐड करेंगे, इसलिए हम नमक का शुरू से ध्यान रखते हुए चलेंगे। अब इसे मिक्स करके और अपना पानी एडजस्ट करके हम इसे दो सीटी आने तक हम इसे प्रेशर कुक करेंगे। चलिए अब इसे हम इतने प्रेशर कुक करते हैं। आइए इतने हम आपको ये बताते हैं कि इसके अंदर जो गुजराती स्टाइल में जब हम बनाते हैं ना, तो इसमें मूंगफली पड़ती है। मूंगफली यानी कि पीनट्स, इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा लगता है। बट अगर आपको किसी भी प्रकार के पीनट से कोई एलर्जी है तो आप वो पार्ट स्किप कर सकते हैं। मैंने एक बाउल में रख के पीनट इसमें इसलिए रखी हैं क्योंकि मैं बाद में इसे क्रश करने वाली हूँ और पीनट इसमें रखने से ये सॉफ्ट हो जाएंगी। आइए इसका आटा लगाते हैं। मैंने एक कप आटे में दो चम्मच बेसन डाला है। साथ ही ये आटा मैंने गेहूं का लिया है और बेसन कोई भी मोटा पतला कोई भी बेसन ले सकते हैं। इसमें भी मैंने वन फोर्थ स्पून हल्दी, हाफ स्पून मैंने धनिया पाउडर और वन फोर्थ स्पून मैंने गरम मसाला डाला है। साथ ही आप इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्च ऐड कर सकते हैं, that is upon your taste. बहुत से लोग इसके अंदर जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डालते हैं। और साथ ही मैंने इसमें क्रश्ड अजवाइन डाली है और थोड़ी सी इसमें मैंने पिंच ऑफ हींग भी डाली है और that is optional, but अगर डालते हैं तो वो थोड़ा अच्छा रहता है। आप तड़के में भी हींग डाल सकते हैं, यहाँ ना डालें तो। अब हम इसको पानी के साथ इसको गूंथ लेंगे। हम इसको हमें इसका रोटी से थोड़ा सख्त डो लगाना है। ये गूंथ लिया है मैंने। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए मैं एक एयर टाइट डब्बे में डाल के रख रही हूँ। आइए अब हम देखते हैं हमारा प्रेशर कुक हो चुकी है दाल। देखिए कितनी सुंदर लग रही है और मूंगफलियाँ भी गल चुकी हैं। अब हम इसे इसमें से निकाल लेंगे और मूंगफलियाँ हमें क्रश करनी। आटा भी हमारा तैयार है। इस तरीके से मैंने आटे को टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और ऐसे ये सूखा पलथन लगा के रखा है ताकि ये बेलने में आसानी रहेगी। मूंगफलियों का एक्स्ट्रा पानी सब निकाल देंगे और इट्स टाइम टू क्रश. हम किसी भी अदरक कूटनी में पीनट्स को क्रश कर लेंगे और ये बहुत ये पानी हमने गर्म होने के लिए रखा है, जिसके अंदर हमारी ढोकली डालने वाले हैं। पानी हमें बिल्कुल बॉइलिंग वाटर चाहिए और इसके अंदर मैं लगभग half table spoon half tea spoon oil add कर रही हूँ। अब देखिए, ये मैंने आपको दिखाया था किस तरीके से मैंने पलथन लगा के रखा है और हमें इसको बेलना है, जैसे कि हम पराठा बेलते हैं, पराठे जैसी थिकनेस का ही हमें अपना ये बेलना है डो को। अब हम इसे अच्छे से बेल लेंगे और then उसके बाद हम इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। जनरली ढोकली डायमंड शेप में होती है, बट आप चाहो तो आप राउंड, स्क्वायर, व्हाटएवर, या फिर अगर आपको ज़्यादा ही स्टाइलिश चाहिए तो आप किसी भी कुकी कटर से हार्ट शेप या स्टार शेप, जो शेप आप चाहें वो शेप आप दे सकते हैं, बट मैं डायमंड शेप देने वाली हूँ। ढो दाल ढोकली की रेसिपी ना बहुत सिंपल भी नहीं कहेंगे, बट it's very tasty. ये खट्टी मीठी रेसिपी बनती है जब हम गुजराती स्टाइल में बनाते हैं, और वहीं अगर हम Rajasthani recipe फॉलो कर रहे हैं तो बनती है तीखी। उसके अंदर हमें चिली हम ज़्यादा डालते हैं, इवन हम ढोकली के अंदर भी अच्छी क्वांटिटी में चिली डालते हैं। यहाँ तो आपने देखा ही है कि मैंने थोड़ी डाली है। और जब हम गुजराती डिश कोई भी बनाते हैं तो उसमें मीठा तो पड़ना लाजमी ही है, तो हम इसके अंदर यूज़ करेंगे आगे चल के गुड़। और जब हम राजस्थानी वे में इसको बना रहे हैं तब गुड़ ना पड़ के तीखी करने के लिए इसमें तीखी वाली लाल मिर्च पड़ेगी। अब देख सकते हैं आप, हमारा पानी बॉइलिंग है। अब हम इसके अंदर सारी ढोकली इस तरीके से डाल देंगे, लेकिन मेक श्योर कि आपका पानी अच्छे से बॉइल्ड हो रहा हो तभी आप डालिए, अदरवाइज़ आपकी ढोकली ख़राब हो जाएंगी। ये इसकी एक पहचान है कि सारी ढोकलियाँ कुक होने के बाद ऊपर आ जाएंगी और ये स्टिक भी नहीं करेंगी। तो इन्हें मैंने निकाल के स्टेन करके अलग रख लिया है। आइए इतने हम दाल का तड़का तैयार करते हैं। उसके लिए मैंने एक, एक से दो चम्मच मैंने इसमें देसी घी डाला है। तड़का हमेशा देसी घी का ही बहुत अच्छा लगता है। आप चाहो तो बटर या ऑयल का यूज़ कर सकते हो, that's depend on you. इसमें मैंने एक चम्मच मस्टर्ड सीड्स डाली है, यानी कि राई, काली राई डाली है, जीरा डाला है और अब मैं इसमें डालूंगी हींग। ये हींग डाली है मैंने, अ पिंच ऑफ हींग, टू पिंच मैंने इसमें हींग के लिए हैं। अब ये अच्छे से जब क्रैकल करने लग जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे करी पत्ता, हरी मिर्च, अदरक और टमाटोज़। आप चाहो तो प्याज और लहसुन का भी यूज़ कर सकते हो, या फिर आप जिंजर गार्लिक पेस्ट भी डाल सकते हो, बट हम नहीं डाल रहे हैं। और अब इसमें मैंने करी पत्ता डाल दिया है। करी पत्ता ज़रा सा भुन जाए उसके बाद हम इसमें हमारी बाकी की चीज़ें भी ऐड कर देंगे। ये डिश ना मतलब जैसे आप लोग खाते हो मैकडी वगैरह में वन बाउल मील करके, जिसमें राइस बिरयानी समथिंग रहता है, ये उसी का हमारा ट्रेडिशनल वर्जन है, जिसके अंदर दाल भी है रोटी भी है, बट कुछ अलग-अलग नहीं है, सब कुछ एक साथ है। और इट्स टू मच हेल्दी कि इसमें देखो वेजिटेबल्स भी जा रही हैं तड़के के लिए, आपके मसाले भी हैं। और ये मैंने ना पानी इसमें डाला है, ये पानी कोई अलग पानी नहीं है, ये वही पानी है जो हमने ढोकली को बॉईल करने में जो स्टेन करा था ना, वो पानी हमने फेंका नहीं है, वही पानी हम इसमें ऐड करेंगे। ये थोड़े से मैं इसमें मसाले ऐड कर रही हूँ। धनिया पाउडर मैंने डाला हाफ टी स्पून और हल्दी पाउडर मैंने इसमें डाला हाफ टी स्पून। ठीक है, यहीं पे हम अपना सॉल्ट भी एडजस्ट करेंगे, क्योंकि सॉल्ट हमने ढोकली में भी डाला है, सॉल्ट हमने दाल बॉईल करते समय भी डाला है और सॉल्ट हम यहाँ पर भी डालेंगे। तो मेक श्योर आप सॉल्ट को टेस्ट करने के बाद ही डालें। जैसे मैंने अभी तक सॉल्ट नहीं डाला है, दाल में मैं पानी एडजस्ट करने के बाद एक बार उसको टेस्ट करूँगी, देन उसके बाद मैं उसमें सॉल्ट डालूँगी। तो टमाटर्स हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, उसके बाद ही हमने दाल ऐड करी है। अभी हम इसमें पानी ऐड करेंगे क्योंकि हमें दाल चाहिए बिल्कुल पतली। ये मैं अपनी क्रश्ड पीनट्स इसमें ऐड कर रही हूँ, जो हमने कूटी थी मूंगफली, और उसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। Now time to add water consistency, कि हमें ये चाहिए पतली पतली सी ना, क्योंकि ढोकली डालने के बाद ये वैसे भी थोड़ी थिक होने लग जाती है, क्योंकि वो गेहूं की और बेसन की है तो वो पानी को सोक करती है। अब हमने यहाँ पे अपना सॉल्ट एडजस्ट कर दिया है, इसको एक बार हम टेस्ट करेंगे। और अभी देखिए इसके अंदर हमने ये पानी डाल दिया है। पानी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि इसका मैंने कोई आपको एज अ प्रॉपर मेजरमेंट नहीं बता रही हूँ, क्योंकि आपको कंसिस्टेंसी चाहिए, रनिंग कंसिस्टेंसी पतली। ये अब हमने हमारी ढोकलीज ऐड कर दी हैं और इन्हें हम एक बार मिक्स कर देंगे। बिल्कुल भी नहीं चिपकी है, देख रहे हैं आप कितनी ईजीली ये मिक्स हो गई हैं, क्योंकि हमने पानी में, अगर आपको ध्यान, हमने पानी में थोड़ा सा ऑयल जो डाला था ना, उससे ये चिपकती नहीं है। और ये मैं इसमें गुड़ का टुकड़ा डाल रही हूँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था ये हमें खट्टी मीठी चाहिए, और खट्टा करने के लिए ये मैंने अमचूर डाला है। आप चाहो तो इसमें मैंगो पल्प भी डाल सकते हो, बट आपको मैंगो पल्प तब डालना रहेगा जिस टाइम पे हम टमाटर उसको फ्राई कर रहे थे। तो अब इसे हम मिक्स करेंगे अच्छे से। अब इसे हमें बॉईल होने का वेट करना है। बट आप ये रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि रेसिपी बहुत सिंपल है, बट ये ज़रूर कहूँगी रेसिपी बहुत टेस्टी है। अब तीन से चार मिनट के लिए इसे ढक के पकाएंगे और आपकी रेसिपी रेडी टू ईट। इसको गार्निश करिए धनिए से, करी पत्ते से, what ever you want. Taste ज़रूर कीजिए। एक बाउल में निकालिए, बड़े से बाउल में। मुंह में मेरे अभी बहुत पानी आ रहा है। प्लीज़ शेयर करना, अपना फीडबैक शेयर करना ना भूलें। कोई भी क्वेरी के लिए कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching.